श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री निजानंद स्वामी की, श्री प्राणनाथ प्यारे की।
मथे निवसे मिहड़ो वानर मोर कुढ़न, कैनी जातु जानवर कई जातु पशुअन।
कै जातु पशुआन। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की। Paramdham के विविध दृश्यों का वर्णन कर रहे हैं, उसमें भी पशु पक्षियों का प्रसंग चल रहा है। विभिन्न जातियों के, कितनी जाति है उनको गिना नहीं जा सकता। Paramdham की तो कोई भी वस्तु इतनी है ऐसा करके गिन नहीं सकते, इसलिए असंख्य। इसके साथ साथ में शब्दों के द्वारा वो ऐसे ही हैं तो ऐसा भी नहीं कह सकते, इसलिए उनको शब्दातीत, असीम ऐसा कहा। तो ऐसे Paramdham के पशु पक्षियों, तो वो भी तो असीम है ना। पशु पक्षी ही नार सजा ते की चुआ चित्राम। पशु पक्षी हीना अरसजा, हीना का मतलब इस, ऐसे, अरसजा Paramdham के, ते वे अथवा अब उसके लिए विभक्ति मिलाने के लिए उनकी भी कह सकते हैं। की चुआ क्या कहें, चित्राम चित्रकारी, उनके पंखों की चित्र विचित्रता पक्षियों में, और पशु हैं तो उनके बालों में भी विभिन्न प्रकार की चित्रकारी है। तो ऐसे Paramdham के पशु पक्षियों की चित्रकारी के विषय में क्या कहें, ये भाव इसका निकलता है। मीठी मोहे मीठी जी कर ए दिए रुहे आराम। तो मीठी ते तो मधुर मिठास अर्थ में, मीठी मोहे मोह बोलने से मुंह और बहुवचन में मोहे ऐसा हो गया। मीठी जिक्र और उनकी जिक्र वो बोलते हैं तो उनकी वाणी, तो वो, वो वाणी में भी राज्य का स्मरण करते हैं, तो इसलिए उनके उसके लिए स्मरण जिक्र ऐसा कह दिया। ए दिए रूहे आराम, तो ये उनको देख करके उनके उनके मुंह, उनके अथवा उनकी जिह्वा और उससे निकलने वाली वाणी उस प्रकार से कहना चाह रहे हैं। हाँ, तो उनको देख करके ब्रह्मात्माओं को बड़ी शांति मिलती है। तो उनके वो राज्य का गुणगान करते हैं तो उनको बड़ा अच्छा लगता है। तो दिए रूहे आराम, ये ब्रह्मात्माओं को शांति प्रदान करते हैं। तो शांति प्रदान करने का तात्पर्य ऐसा नहीं है कि वहाँ ब्रह्मात्माएं अशांत रहती हो। दुनिया का तो ऐसा कुछ है ही नहीं, दुनिया की परिपाटी ही नहीं, दुनिया की सोच ही नहीं है। कहने का तात्पर्य यह है कि ये पशु पक्षी जब श्री राज्य का स्मरण करते हैं तो उससे ब्रह्मात्माओं को बड़ी प्रसन्नता होती है कि ओहो यह भी ऐसा कर रहे हैं, तो ऐसा लगता है। बाओ अच्छे बागन में डालरियों उलरन, बाओ का अर्थ है वायु, अच्छे आने अर्थ में तो बहता है ये कहना पड़ेगा। अच्छे अचो अचो बोलेंगे आओ आओ तो अच्छे आता है, इस अर्थ ये उसके क्रिया इस प्रकार से बागन में, बगीचे में। तो बगीचे में वायु का प्रवाह बड़ा बड़े उसमें मंद सुग वायु के लिए वर्णन करते हैं, मंद सुगंध और शीतल। तो शैत्य मंद सुगंध, ये तीन विशेषण हमेशा वायु का वर्णन करते हुए कहते हैं। तो डालरियों उलरन, तो जब बगीचे में हवा चलती है तो उस समय डालरियों तो शाखाएं, तो उलरन तो ऐसे ना, तो ऐसे ऊंचे नीचे ऐसे ऐसे हो जाती है। तो उनको अब ये कह सकते हैं तो उछलती ऐसे तो उस तरह से झूलती है, ये इसके लिए झूलती है, ऐसा ठीक रहेगा। रूहें रांद करिंदियों मथे चढ़ियों लुडन। रूहें आत्माएं, तो ब्रह्मात्माएं रांद करिंदियों, तो रांद खेल के लिए कहते हैं, क्रीड़ा, करिंदियों करती हैं। मथे चढ़ियों लुडन्ना, तो मथे ऊपर चढ़ती है और तो ये इन इन उसमें हाँ शाखाओं में ऐसे ऊपर चढ़ती है और लुडन तो वो झूलती है। तो ब्रह्मात्माओं का झूलना अलग होता है हाँ, और वो शाखाओं का झूलना अलग होगा, तो इसलिए दोनों के लिए अलग अलग शब्द हैं। जानवर जे हिन बागजा डारी डारी त्रपन्न, तो अब देखो जानवर जे हिन बागजा, हिन बागजा इन बगीचों के जानवर, तो अब ये जानवर से यहाँ पर पक्षी समझना पड़ेगा। इस बगीचे के पक्षी, इन बगीचे में जो भी पक्षी हैं वो कैसे हैं, डारी डारी त्रपन्ना, तो डाली डाली में तो ऐसे वो छलांग लगाते हैं, तो उसके लिए ये शब्द है कूदता, कूदते हैं अथवा छलांग लगाते हैं। तो एक जगह से ऐसे उछल करके दूसरे डाली में लगाते हैं। हम्म, उसको गुजराती में बोलते हैं ठेकड़ा मारो। तो यहीं थी एक डाली में से उछल करके दूसरे डाली में पहुंचते हैं। मीठड़ी चूजे मीठी वाणियाँ, चूजे का मतलब चोंच, तो उनकी, उनके चोच हैं वो मीठड़ी, वो भी मीठे हैं, पक्षियों के, पक्षियों की बात कर रहे हैं। मीठी वाणियाँ, उनकी वाणी भी बड़ी मीठी है। ए रांदिका रूहन्ना, तो ये रूहन ब्रह्मात्माओं के रांदिका खिलौने हैं। तो ये सब ब्रह्मात्माओं के खिलौने, वहाँ के पशु पक्षी वगैरह जो भी हैं वो सब ब्रह्मात्माओं के खिलौने हैं। तो उतना ही नहीं, तो वहाँ पर जो भी क्या बोलेंगे, तो ये छोटी छोटी पुतलियाँ वगैरह, तो ये सब वो उसमें खिलौने ही हैं। हिन मुंदियो मिय संदियो रूहे का राध करिन, हिन मुंदियो मिय संदियो, तो अभी वो वर्षा के ऋतु की बात कर रहे थे ना, हिन मुंदियो इस ऋतु में, मुंदियो का मतलब ऋतु, तो वर्षा की ऋतु में मिय संदियो मेघ के साथ, रुए राध करिन, ब्रह्मात्माएं राध करिन, तो क्रीड़ा करती है। तो जैसे तो आकाश में मेघ भी तो नाचते हैं, तो इधर से उधर दौड़ते हैं, हवा चलती है तो आप बैठ करके आकाश की ओर निहालेंगे तो लगेगा कि वो मेघ इधर से उधर जा रहे हैं, उधर से उधर सरक रहे हैं, तो उस तरह से तो ये ब्रह्मात्माएं भी क्रीड़ा करती है मेघ के साथ में। दौड़े कूड़े मीह में पाइंजे साथ पीरिना, तो दौड़े कूदे, दौड़ती भी है और कूदती भी है। तो दौड़ने का तात्पर्य तो रन करना और कूदना ऐसे उछल करके जंप करना। तो <clears throat> मीह में तो अब ये इसी उसमें वो ये ऋतु ही ऐसी है ना, वो बारिश में, वर्षा के ऋतु में पाइंजे साथ पीरिना, तो पाहिंजे अपने, पांजो उस तरह से, पांजे पाहिंजे एक ही बात है। तो पाहिंजे साथ पीरिन, कच्छी में पांजो बोलेंगे, पांजे, हाँ यहाँ पाहिंजे का मतलब अपने साथ, पीरिन अपने स्वामी, प्रियतम स्वामी के साथ ब्रह्मात्माएं भी Shri Rajji और Shyamaji जाकर के विराजमान होंगे और ब्रह्मात्माएं वहाँ इधर उधर दौड़ते हैं। अब ऐसे समझ लें कि हमारे ये बच्चे हैं बाल मंडली, तो थोड़ी देर शांति से बैठते हैं तो आप कहीं लेकर के जाओगे तो वो इधर उधर कहीं ना कहीं दौड़ते रहे मिलेंगे। तो इस तरह से तो वो उनको एक वो होता है, अकेले होंगे तो डर लग सकता है। अब अब आ, दूसरे बड़े आदमी होंगे तो तो निश्चिंत हो करके तो इधर उधर कुछ न कुछ करते रहते हैं। तो परमात्माएं भी तो Shri Rajji के समक्ष हम इधर उधर ऐसे कुछ न कुछ खेलती रहती है। सुखड़ा जे हिन अरस जा आइन सभे कमाल। सुखड़ा जे हिन अरस जा, हिन अरस जा, ऐसे दिव्य Paramdham के सुखड़ा सुख आइन, तो ये हैं अर्थ में आए बहुवचन में, इसलिए आइन है। सभे कमाल, तो सभी कमाल के कमाल सब मतलब बड़े ऐसे कमाल के हैं। कहने कहने का तात्पर्य बड़े विचित्र अनूठे हैं, तो आश्चर्य वो दिला दें इस प्रकार के। रूहें बड़ी रूह बीच में, तो रूहें ब्रह्मात्माएं बड़ी रूह बीच में, धनी सो नूर जमाल। तो अब वनों में जाकर के खेलते हो तो रूहें तो बड़ी रूह बीच में, धनी सो नूर जमाल। धनी जो नूर जमाल हैं और बड़ी रूह हैं वो बीच में हैं, और ब्रह्मात्माएं चारों ओर इस तरह से अलग अलग प्रकार की क्रीड़ा करती है। तो Paramdham के ऐसे ये सुख हैं, ये बड़े विशेष प्रकार के हैं, विचित्र विशेष कहने का ये कमाल कहने का तात्पर्य तो आ, हो ही नहीं सकते ऐसा नए नए एक आश्चर्य पैदा करें इस प्रकार के। शहरियों कपरियों नूरजियों मीठड़ा नूर गजन, तो ये शहरियों, तो शहर उसको जैसे गुजराती में भी इसी प्रकार से कहते हैं कि ये मेघ की जो घटा है ना, एकदम काली काली जो बारिश होने के लिए एकदम उसमें बैठी हो तो तैयार हो तो वो बूंद टपकने वाले हों, इस प्रकार से उसके लिए <clears throat> ये कहा। तो शहरियों तो ये घटाएं, कपरियों आकाश में, नूरजियों तो ये भी कैसी है कि वो उसमें भी चमक है। तो जैसे आ, वैसे देखते हैं तो यहाँ तो थोड़ा सा अंधेरा जैसा होता है, तो उसमें वो चमक है Paramdham में। मीठड़ा नूर गजन, तो इनके इनकी गर्जना भी नूर नूर वह उसको अब दिव्य भी कह सकते हैं। तो ऐसे उसकी गर्जना भी इस प्रकार के मधुर हैं, तो भय दिलाने वाले नहीं है। तो उनकी गर्जनाएं भी मीठी है, मधुर गर्जना। वशेथियों नूर बरडियों, तो बरडियों तो वो आ, उसको अब मेघ का भी मंडल होता है, कई प्रकार के मेघ होते हैं, एक ही प्रकार के नहीं है, शायद उनचास प्रकार के या ऐसा कुछ, मुझे अभी पूरा पूरा ख्याल नहीं है, उनचास प्रकार के मेघ होते हैं। तो ये उसको मेघ मंडल इनके लिए तो ऐसा वो बरडियों ऐसा कहा, बहुत प्रकार के मेघ उनका मंडल, तो उसको बरडियों नूर बसे थियों, तो बसे थियों का तात्पर्य तो बरसती है। तो ऐसे अलग अलग मेघ मंडल हैं, तो उसमें से वर्षा करने वाले मेघ हैं वो तो कुछ ही प्रकार के हैं, सारे मेघ वर्षा करने वाले नहीं हैं। इसलिए कहते हैं अम्बोधा बहवो वसंति गगने सर्वेपि नैतादृशा यम यम पश्यति पश्यसि तस्य तस्य पुरतम मा ब्रूहि दीनम वच। तो जिस जिसको देखते रहोगे और उससे अपने दीनता वाली बात मत करना। तो सब लोग उसमें बरसने वाले नहीं हैं। तो चातक पक्षी के लिए कहते हैं कि तुम ये बड़ा समझ करके उसमें याचना करना, तो सारे सारे मेघ हैं वो वर्षा करके तुम्हारी प्यास बुझाने वाले नहीं हैं। तो बिजड़ियों नूर खेवन, तो बिजली भी कैसी है, तो नूर वो वो प्रकाश की, वो मतलब Paramdham के तो एक एक वस्तु प्रकाशमय है, तो दिव्य है, तो वो खेवन तो चमकती है। बिजली भी तो अलग ही प्रकार से चमकती है और वो उसमें बारिश होती है, एक प्रकार से वर्षा ऋतु का वर्णन किया है। तो ऐसे सुंदर दृश्य को देखते देखते देखने वाली ब्रह्मात्माएं तो दुनिया में कहाँ भूली हुई है, तो ये कहना चाह रहे हैं। मीठड़ो बाओ नूर जो आचे नूर खुशबोए, तो मीठड़ो बाओ, बाओ वायु पवन, तो मीठड़ो वा, वाओ नूर जो पुल्लिंग होने से ना, तो ये मीठड़ो ऐसा है, तो अगर स्त्रीलिंग होती तो मीठड़ी होता। तो वायु भी बड़ा ही मधुर, तो वो ऐसे शीतल वायु तो वो बहता है। अचे नूर खुशबोए, तो अच्छे का मतलब आता है नूर खुशबू, उसमें से खुशबू। अब यहाँ खुशबू अब उसमें तो हिंदी में उसको संस्कृत वो क्या स्त्रीलिंग प्रयोग करते हैं, तो सुगंध, तो सुगंध भी आती है उसमें से। वायु में तो वायु मीठा मतलब मंद मंद है और सुगंध भी है, और तो उसमें मीठा होने में तो मंद भी है तो शीतल भी है, तो दोनों बातें उसमें है और उसमें से सुगंध भी आती है। ए सुख अरस बाग में की चुआ किनारे जोए, तो Paramdham के ये बगीचे के सुख हैं, उनके क्या बात करें। और ये बगीचे कहाँ हैं? तो जोए किनारे, तो यमुना जी के किनारे के हैं, तो उनके की चुआ, उनकी बात क्या करें, तो, तो बहुत ही विशिष्ट प्रकार के बगीचे हैं। अभी तो केवल अमृत वन की ही बात की है, तो उसे उसमें वहाँ सातों वन में उसी उसी प्रकार से ये दृश्य है। महामत चोहे महबूब जी तो पसाए पसन। महामती कहते हैं महबूब, हे प्रियतम धनी, तो पसाए पसन, आप यदि दिखाते हैं तो ये दृश्य दिखते हैं। अभी तो माया मोह के कारण कुछ भी नहीं दिख रहा है। आँखियों आशा एतियों, आँख, आँखों की आशा इतनी है, हमारे नयन हैं इसी के प्यासे हैं, इस, इसकी अपेक्षा रख रहे हैं, एतियों इतनी। मुंजी रूह जी या रूहना, तो मुंजी रूह जी तो मेरी आत्मा की आशा, और या रूहना या तो ब्रह्मात्माओं की, मेरी भी और ब्रह्मात्माओं की सबकी अपेक्षा इतनी ही है कि बस आप ये दृश्य दिखा दीजिए। अभी यही रखते हैं। श्री कृष्ण कन्हैया लाल की जय।
मुंजी रुहजी या रुहाना
मुंजी रूह जी आरोहन
महामत चोए महबूब जी।
महामत चोये महबूब जी
तो पसाए पशाना।
तो पसाए पसन्न
अंखियोनी आशा एतियों।
अंखियों ने आशा एतियों
मुंजी रुहजी या रुहाना।
मुंजी रूह जी आरोहन
मुंजी रुहजी या रुहाना।
मुंजी रूह जी आरोहन।
श्री कृष्ण कन्हैया लाल की, श्री निजानंद स्वामी श्री प्राणनाथ प्यारे की shri5 navtanpuridham के जगत गुरु आचार्य श्री 108 Krishnamani ji Maharaj की जय।